पुरान के अनुसार चट पूजा के सुरुआत कैसे भाहिल हम बतावत बानी रवव सभे ध्यान दगा के सुनी राजा प्रिवन्त के कौनो संतान ना रहे उँ बड़ा दुखी रह ले एक दिन महर्श कस्प के द्वारा यगे करवलों और जवन पूजा के अहुती में जवन खीर बनल उँ राजा प्रिवन्त के पत्नी के देले जेकरा से संतान के प्राप्ती भई बाकी उँ संतान मरल पैदा भई राजा प्रिवन्त बच्चा के लेके संसान की ओर चल देले और बच्चा के बियोग में आपन भे प्राण त्यागी के गोशिस के ले तब तक भगवान के मानस पुत्री देव सेना प्रगट हो गई ले उँ स्रिष्टी के मूल प्रवित्ती के छठी अंस में उत्पन भईल रह ले एही से उनकर नाम छठ पडल उ राजा के प्राण त्यागला से रुकली और कहली तो ओधास मत होगा तु हमार पूजा करा और दूसरों से करवावा और इपूजा के बिधी बिधान बतावा इपूजा कार्तिक सुकल पक्च के चतुर्थ दसी के उपासना और कार्तिक सुक्रपक्च के सब्तमी सूर के अरग के सही समाप्त होला ए तरह से राजा प्रिवन्त उपासना कई ले ता उनका के पुत्र रत्न के प्राप्ति भाई एही से छट पर मनावल जाला जै हो छटी मैया पर्टन और साथ में खर्टी का पर्टन है